उत्तर प्रदेश की सरकार कोटा से अपने छात्रों को वापस ला चुकी है। बिहार सरकार ने साफ मना कर दिया है कि लॉकडाउन का उल्लंघन वो नहीं करेगी और जो छात्र जहां पर हैं, जो मजदूर जहां पर हैं, वहीं पर रहेंगे, उनका वहीं पर ख्याल रखा जाएगा। इस बीच उत्तर प्रदेश में कोटा से वापस आए छात्र पॉजिटिव निकलने लगे हैं। इसको लेकर भी अब बिहार सरकार सवाल उठाने लगी है, क्योंकि नीतीश कुमार ने पहले दिन ही विरोध जताया था जब लॉकडाउन में गाजियाबाद, नोएडा से बिहारी मजदूरों को बसों में भरकर बिहार के बॉर्डर पर भेज दिया गया था। मेरे साथ बातचीत करने के लिए हैं बिहार सरकार के मंत्री नीरज कुमार जी, इनसे बात करते हैं। मंत्री जी, बिहार सरकार ने साफ कर दिया है कि वो कोटा में फंसे छात्रों को लॉकडाउन में नहीं लाएगी, उत्तर प्रदेश की सरकार लाई। आपको नहीं लगता है कि बिहार सरकार पर दबाव बढ़ेगा और मुश्किल होगी आपकी?
माननीय प्रधानमंत्री जी ने राष्ट्र के नाम संबोधन में देश की जनता से माफी मांगते हुए कि कोरोना एक ऐसा दुश्मन है जिससे मुकाबला करना है तो लॉकडाउन का पालन करना होगा और सोशल आइसोलेशन, यही उन्होंने मूल मंत्र बताया। अब स्वाभाविक रूप से देश सवा सौ करोड़ का देश, आदरणीय प्रधानमंत्री जी द्वारा निवेदन और भारत सरकार के गृह मंत्रालय का जारी अनुदेश जिसमें यह कहा गया है कि इस डायरेक्टिव को आप डाइल्यूट नहीं कर सकते, तो ये सवाल उठना लाजमी था। भाई ये सवाल है कि जहां जिसको रहना है, प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं, उनका अनुरोध, वो देश की स्थिति को देख करके उन्होंने अनुरोध किया होगा। यह कहना कि आपको परेशानी है, परिवार से दूर हैं, उसके बावजूद निवेदन किया, तो हमने उसी दिशा में अनुरोध किया कि भाई इससे क्या मिलेगा। आज देखिए क्या है, कितनी दुख की बात है, पीड़ा मन के अंदर है। भगवान करे कि वह बेटी जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाए। जो बेटी कोटा से आई थी, जिस बस से आई थी, आज उस बस में वह गाजीपुर की बेटी, उसके बारे में मीडिया सूचना मिली कि वह पॉजिटिव पाई गई। आज उसका प्राइमरी इलाज शुरू हो गया है। ये कितनी चिंता का, अब कितने
तो उसके साथ जितने छात्र आए होंगे उनको भी खतरा हो गया।
सब लोग को जांच हो रहा है। अब यही सवाल हम लोग कहना चाहते थे कि भाई ये देखिए, कोरोना की दवा नहीं, कोरोना संक्रमण का चीज है, वो उसका फैलाव होगा, फैलाव होगा तो वह न धर्म पहचान रहा है, न परिवार पहचान रहा है, न जाति पहचान रहा है, उसके चपेट में आ जाएंगे। आज एक घटना ने आंख खोल दिया। माननीय मुख्यमंत्री जी यही निवेदन कर रहे थे, कौन हमारे मुख्यमंत्री जी खुद संवेदनशील हैं, हमारा बेटा हो या बेटी हो, हमारे बिहारी भाई हो, सबकी पीड़ा है, वो गरीब हो अमीर हो, सबके मन के अंदर एक बेचैनी है कि हम अपने परिजन से मिलें, लेकिन वो परिजन सुरक्षित रहेंगे तब ना। एक कोटा में अनुमानतः अब तक जो सूचना है, लगभग सत्तर से ज़्यादा लोग वहाँ एक कोटा जैसे छोटे शहर में सत्तर से ज़्यादा लोग पॉजिटिव पाए गए हैं। तो आप उस पूरे लंबे स्ट्रेचर में अगर आप आएँगे तो वो बच्चे हमारे बच्चे भविष्य हैं, उस परिवार के भविष्य हैं, उनके जीवन को खतरा में क्यों डालेंगे? हम वहीं की सरकार से निवेदन करेंगे, विनती करेंगे कि आप वहीं रखिए, कोई परेशानी है तो राज्य सरकार यथासंभव सहयोग करे, लेकिन ये राजनीति का एजेंडा नहीं होना चाहिए।
लेकिन ये तो राजनीति का एजेंडा बन गया है नीरज जी। योगी सरकार जिस तरह से डाइल्यूट करके काम कर रही है, नोएडा और गाजियाबाद से बिहारी मजदूरों को बसों में भरकर भेज दिया, अब छात्रों को ला रही है, तो दबाव तो बढ़ेगा।
नहीं, निश्चित रूप से, लेकिन ये उदाहरण भी तो देखना पड़ेगा। ये उदाहरण उस बेटी का क्या कसूर है?
नहीं, कितनी गंभीर मानते हैं बात जो यूपी सरकार डाइल्यूट कर रही है।
नहीं, बहुत ही नहीं नहीं, मेरा सीधे तौर पर है कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जो निवेदन किया और इस रोग का जो प्राण रक्षा का मूल मंत्र बताया, लॉकडाउन और आइसो, सोशल आइसोलेशन, तो उसका अनुपालन किया जाना हर राज्य के लिए आवश्यक है ना।
आपको नहीं लगता है कि जोगी सरकार ने जो कुछ किया, अगर नीतीश कुमार ने यही किया होता तो सबके निशाने पर होते?
संघीय ढांचा है। अरे अभी भी निशाने पर हमको रखे हुए था, कल से हम लोग को निशाने पर रखे हुए था, लोग उदाहरण पर उदाहरण दे रहे थे, भावना व्यक्त कर रहे थे। मैं उन्हीं से अनु, अनु, पूछ रहा हूं कि गाजीपुर की बेटी का गुनाह क्या है? वह बेटी अगर बस से आई तो क्या उसके पहले सैनिटाइज नहीं होना चाहिए था? हमने यही कहा था कि तीन मीटर का अनुपालन करना है, पचहत्तर मीटर की कौन सी बस है? तो बस आपने मार्के का नहीं बना, सोशल डिस्टेंस का अनुपालन नहीं किया, आपने सैनिटाइज नहीं किया, आप, आपने उन बच्चों की जांच नहीं की, तो उन बच्चों का जीवन ही उस परिवार का जीवन है, उस, उस पूरे देश का जीवन है। इसलिए मेरा सवाल पहला है कि उस बच्चे का गुनाह क्या? भगवान उसको जल्द से जल्द स्वस्थ करे, ये देश की कामना है।
लेकिन नीरज जी, आपको नहीं लगता है कि राजनीति हो रही है कोरोना पर?
भाई देखिए, ये बिल्कुल ही स्पष्ट रूप से प्रथम दृष्टया प्रतिवेदित हो रहा है। जब आदरणीय प्रधानमंत्री जी का अनुरोध, संघीय ढांचा और बिहार जैसे राज्य में हम लोग अगर का, अगर ऊपर वाले का भी आशीर्वाद है कि हम लोग अभी सौ की संख्या नहीं पार कर पाए, हमारे मरीज ठीक होने में बेहतर स्थिति में है। देख लीजिए जो लोग ये कर रहे हैं वो जीवन से खिलवाड़ है कि नहीं। अरे दवा नहीं है, मत करिए, भटकिए मत। राजनीति का एजेंडा बनाना राजनीति में करेंगे। अभी मानवता की रक्षा के लिए जो आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कहा है और माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो अनुरोध किया है उसको शत प्रतिशत पालन करिए। यही यही रास्ता है, दूसरा कोई रास्ता नहीं। अगर भटकिएगा तो मानवता खतरे में पड़ जाएगी।
तो आप सुन रहे हैं बिहार सरकार के मंत्री क्या कहना है कि जिस तरह से छात्रों की जान खतरे में डालकर उनको कोटा से उत्तर प्रदेश लाया गया, ये ठीक नहीं है। अगर राजनीति करेंगे हम कोरोना पर तो भविष्य हमारा खतरे में पड़ जाएगा, क्योंकि यही नौनिहाल, यही बच्चे हमारे राज्य के, देश के भविष्य हैं।